हेलो दोस्तो गुड मॉर्निंग आज हम निकले हैं एक नई जर्णी की शुरुआत के साथ चलो देखते हैं आज कुछ नया करते हैं दोस्तो सुबह के साथ बजे हैं देखिये राजस्तान का नजरा कितना आचा है सुबह सुबह सुरुच की किरने और इसकूल जाते हुए बच्चिया और किता एक खुबसूर्थ नजरा है और हम निकल चुके हैं फ्लोदी की साइड और हम इस ब्लोग में आपको बताएंगे क कुछ नहीं एत्यासिक चीज मैं चलते हुए मिनिमूम तीन गंटे हो गया है हमारे गाड़ी में फ्यूल भी कम हो गया अब हम यहां पे टंकी पुल कराएंगे और तेल दलवाएंगे इदर आदिवासी जन जाते हो का डेरा है और यहां पे आदिवासी रहते हैं इनके पीछे इनके कबिला है और अगर इनको पता चल जाएगे हमारे कोई एरियम में को सक्त्रू आ गया है तो हम पे हमला भी बोल सकते हैं इसलिए हमें बीना कुछ बताएं बीना कुछ हम जिस चीज के बारा में बताने जा रहे हैं वो चीज हमें करीबन 5 Her the new दिख़ी दे रही है यह चीज जो दिख रही है हम उसके बारे में बताने जा रहे हैं तो वीडियो के अंग तक बने रही है अब हम सिरफ तीन किलमेटर दूर है हम अभी रोड पर चल रहे हैं बट ऐसा लग रहा है है हम हातों को चूल लेंगे इसको बट इसकी उंचाई मिनिमूम नाना तीन सो चार सो फिट उपर है और दूर से देखने पे ऐसे लगता है जैसे की इसमें हम हाथ लगा लेंगे बट यह बहुत दूर है अभी तक अब हम इसी चड़ाई करेंगे हमारा रस्ता आगे से है आकिरकार दोस्तों हम पहुंच गए हैं पवन्चक्की के पास में और काफी तेज हवाय चल रही है 200 किलोमेटर प्रतिक गंटा की रबतार से हवाय चल रही है पवन्चक्की के बहुत करीब है और पास में यह बिजली की लाइन जा रही है अब भी हम बता रहे हैं यह बिजली कैसे बनाता है पवन्चक्की का कार्य सिदान गुमने वाला सप्ट इन ब्लेडों को गुमाता है जो हवा की गतीच उर्जा को बिजली में बदलने में मदद करता है जब बेती हवा ब्लेडों पर दबाव डालती है तो यह गुमने वाले ब्लेड पवन्चक्की से जुड़े जनरेटर के कारण बिजली उत्पन करता है दोस्तो एक बड़ी पवन्चक्की करीब 3.4 मेगवाट बिजली पेदा करने में सक्समें जो की 1900 गरों के लिए काफी है दोस्तो आपको यह सुनकर हेरानी होगी एक पवन्चक्की लगाने की कीमत या इस्तापित करने के लिए 48,000 से 65,000 डोलर लगता है आप कमेंड में लिख के बताइए बारतिय मुर्द्रा में इसकी किमत कितना होगी आपको हलकी से जन्ना नौलेज देदे हम पवन्चक्की के बहुत करीब एक तम पास में है इस पर लिखा हुआ है यह डेंजर जोन है आपको बताते हैं यह चार परिदी के अंदर यह जन्ना लगा हुआ है जो पवन्चक्की यह गूमती रहती है जो बिजली उत्पन करके सीधा इसके दुवार होते हुए इस जन्ना जाती है और जन्ना से आगे इसका इस्टोरेज है वो इस्टोरेज होके आगे गाओं में सपले के लिए पेज दिया जाता है इस पवन्चकी को इंडियन ओईल कमपनी बनाती है इसमें सुजलोन कमपनी है जो 21 के वी वोल्टेज है जो और दीखने में एक यह रूम की तरह है और इसका गेरा मिनिमम दस वाई दस एक रूम के बाती है और इसके अंदर सीड यह लगी हुई है और कुछ भी टेक्निकल प्रोब्लम होने के बाद में इसका गेट खोल के अंदर सीड लगी उसके उपर जा सकते हैं दोस्तों आपको बता दे मिनिममम इसकी उंचाई 200 फिट है और दिखने वैसे लगता कि जैसे उपर गिर जाएगी और इसका वेग और हवा इतना तेज है कि यह इंसान खड़ा भी नहीं हो पा रहा है इनके इतने बड़े बड़े नट है मिनिममम एक केज का एक होगा अगर हाथ में पकड़े तो हाथ में भी नहीं आए इतना बड़ी है और इसका गेराव बहुत है यह इतनी मजबुत है चाहे आंदी आए चाहे तुफान आए चाहे कुछ भी आए बट इसको कुछ नहीं हो पहुंचकी नहीं अन्यकों पहुंचकी आए जो आप देख सकते हैं हमारे चारों और पहुंचकी पहुंचकी आए यहां बहुती अच्छा अद्बूद नजारा भी है बट यह सुनसान इलाकों में और और गाव और शेरों से दूर इनको लगाया जाता है जांपर हवा का वेक बना रहे और हवा की इस तरकी उंचई से जब्मिन की इस तरकी उंचई से उपर बनाया जाता है दोस्तों आपको बता दें यहां पवंचक्की के पास में बिना पर्मिशन बिना इंस्ट्रेक्शन के यहां कोई भी दाक्री नहीं हो सकता है हमने यहां पर यहां से सुर्क्षा करने वाले वोच में से अनुमति लेके फिर अंदर परवेस हुए है तो करपया आप दियान रखे बिना पूचे यहां पर आना आने वारे नहीं है और देखो अगर अगनी वगरा या कुछ आग वगरा लग जाती उसके लिए बुचाने के लिए यहां पर एक इस्टेंट बनारा रखा है बाल्टय है जिसमें रेत बरी भी है और पास्थपानी का एक टेंग भी है जो पानी से बढ़ा हुआ है अहर एक पवन चक्की के नीचे उटका एक जनरेटर होता है जो बिजली को संगरित करता है और उससे संगरित करके इन के विजली की पॉलों के द्वारा कन्टीनियू कानेक्टेड होते हैं एक बात एक स्टेब इस्टेब ये कनेक्टेड होते हैं सारी प। दराज तक जांगी भी देखो प्रतियक पॉल एक दूसरी स्थान पर जाती है और एक बड़े संग्राले के पास जाके इस्टोरेज हो जाती है शोटी जानकारी के लिए आपको बता दे कि प्रतियक पॉल पर कोई भी यहां अंजान वक्ति या सोसेट कलने के लिए वक्ति आये या बेड़ बक्री चरने वाला वक्ति है जो ना समझदार होते हैं आकिर कोई इसके उपर ना चड़ जाए क्योंकि उपर इकी सो केवी की वॉल्टे से चलने वाली लाइन है जिसको अगर दो तीन पुट से अगर दूर है तो भी बिजली का करंट आने का दर बना रहता है चटने की कोशिच करेंगे यहातों यह पेरों में चुप जाएगा हम ने यहां आने के लिए जान से अनुमति लिए वो कक्ष यह रह कि इनका यह कक्ष बन वाँ है और को कक्ष के आगे कार कड़ी काण liquids ह gelmiş यहां quand we के लिए आपको बता दें अगर आपको आये तो परिशान ही नहीं हो आपको वाफिस खाली आत या निराशा आत में लेकर नहीं जाना पड़ें यहां पर आने के लिए एक आइडेंटी प्रूफ होना चाहिए जो हमने आइडेंटी प्रूफ दिया था और इनके एक जो डेली क्यारी होती है वहां पर सिगनेचर करना पड़ता है अत्ता पता और मुगल नामा लिखना पड़ता है जो हमने यहां पूरी परक्रिया करने के बाद में यहां पर हम एंटर हुए तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकार के साथ मानो या ना मानो